बढ़ते हैं। अब यहाँ से देखिए कि हाइड्रो पावर प्लांट के लिए जो डैम तैयार किया जाता है वो किस तरीके से किया जाता है, इसमें क्या-क्या कंस्ट्रक्शन होता है। यहाँ से बहुत ध्यानपूर्वक सुनना, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, सर्ज टैंक, पेन स्टॉक वगैरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनना, मैं कुछ लिखवाऊंगा नहीं, सिर्फ समझाऊंगा, पॉइंटों को आपको समझना है, ठीक है। कंस्ट्रक्शन ऑफ हैप्स, यानी हैप्स मतलब Hydroelectric Power स्टेशन का मतलब शॉर्ट फॉर्म है हैप्स, ठीक है। तो यहाँ से सुनना आप। सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए कि Hydroelectric Power Plant को बनाना है तो सबसे पहले हम जाएंगे पहाड़ी क्षेत्र में। पहाड़ी क्षेत्र क्यों? क्योंकि ऊंचाई चाहिए हमें पानी की। पहाड़ी क्षेत्र में हम देखेंगे नदियां यानी रिवर। रिवर कहाँ पर है, रिवर मिल जाएगी, या कोई लेक ढूंढेंगे यानी कि कोई घाटी, झील या कोई नदी, ठीक है। नदी अवेलेबल है पहाड़ों में पहले से ही, ठीक। रिजर्वर बनाएंगे। रिजर्वर मतलब रिजर्वर कैसे बनाएंगे? रिजर्वर बनाया जाएगा डैम बना के, तो हम डैम तैयार कर देंगे। डैम कैसे होगा? बहुत सारी नदियों को एक जगह जंक्शन बना के उनके सामने एक बड़ा सा पहाड़ सा खड़ा कर देंगे, पानी रोक दिया जाएगा ऊंचाई तक। तो कितना पानी खड़ा करना है, मान लीजिए एग्जाम्पल ले लेते हैं हम टिहरी डैम का। टिहरी डैम का एग्जाम्पल लिया तो टिहरी डैम में जो डैम बना हुआ है उसकी ऊंचाई कितनी है? 260 मीटर, यानी 260 मीटर ऊंचा डैम है, यानी सतह से 260 मीटर इतनी ऊंचाई तक पानी भरा हुआ है। तो ये जो पानी भरा हुआ है नदी के अंदर, ये कितना ऊंचा भरा हुआ है टिहरी लेक के अंदर? 260 मीटर ऊंचा। तो यहाँ हमने डैम तैयार कर दिया जी, 260 मीटर ऊंचा, 260 मीटर का डैम तैयार हो गया। ये क्या है? डैम। पानी रुक गया, ये इस डैम ने पानी रोक लिया नदियों का, ठीक है। तो ये जो कंस्ट्रक्शन है ये कहलाएगा रिजर्वॉयर, क्योंकि पानी को रोका, रिजर्व कर लिया तो रिजर्वॉयर, या इसी को हेड बोलते हैं, वाटर हेड, ठीक है। अब भाई बिजली पैदा करनी है तो हमें क्या करना होगा, इस डैम में से पतली पतली टनल निकालनी होंगी, पाइप सी, पतली पतली, यानी हमें पानी आगे भेजना है तो इसलिए इसमें से पतली पतली तीन चार टनल बना देंगे, पतली पतली ये टनल बन गई, ठीक है जी। इस डैम में से वो बराबर बराबर होती हैं, थ्री डी में मैं यहाँ दिखा नहीं पाऊंगा इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि वो ऐसे समांतर रूप से होते हैं, एक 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 दूर दूर पे, ठीक है। जब टनल में से पानी निकलेगा उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होगी, वो बहुत गति से जाएगा। टनल के बाद जैसे टनल यहाँ से यहाँ तक बनी, ये पानी जा रहा बहुत तेज़ी से। अब यहाँ क्या होता है, यहाँ क्या होता है, यहाँ बनाया जाता है बराबर में एक और टैंक, इसका नाम क्या होता है? Surge tank. Surge tank, surge tank. Surge tank किस लिए होता है कि जो टरबाइन है वो घूमना बंद कर दे, तो पीछे से पानी जा रहा है, पीछे से पानी बहुत तेजी से जा रहा है, मान लीजिए इस पाइप के तो इस टनल के थ्रू पानी जा रहा है, आगे टरबाइन घूमना बंद कर दे तो टरबाइन खड़ा उखाड़ देगा ना पानी टरबाइन को, जब घूम ही नहीं रही है। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है वो पानी टैंक में जाना स्टार्ट हो जाता है, यानी वो बाईपास हो जाता है टैंक में को, तो वो रिजर्व हो जाता है टैंक में, इसलिए बोला जाता है इसको सर्ज टैंक। इसीलिए इसको क्या बोला गया है? सर्ज टैंक या रिजर्व टैंक, ठीक है, सर्ज टैंक या रिजर्व टैंक। इसके बाद क्या होता है इसमें, सर्ज टैंक के बाद यहाँ होता है एक वॉल्व हाउस, यहाँ होता है वॉल्व हाउस। वॉल्व हाउस मतलब पानी को कंट्रोल करने का एक गेट। यहाँ होता है वॉल्व हाउस, इसका नाम क्या होता है? वॉल्व हाउस। सबसे पहले सुनिए, ये नदी है, नदी के बाद डैम बना, डैम में से टनल निकली, टनल के बराबर में एक सर्ज टैंक बनाया, टैंक यानी बहुत बड़ा गड्ढा सा बना देते हैं कंस्ट्रक्शन करके कि पानी को वहाँ स्टोर करा जा सके ऐसी सिचुएशन में जब कोई प्रॉब्लम आए टैंक, ठीक है। ये वॉल्व हाउस है, तो यहाँ टनल से पानी जा रहा है, वॉल्व हाउस तक जा रहा है। अब वॉल्व हाउस का कार्य है पानी को आगे भेजना है नहीं भेजना है। अब वॉल्व हाउस ने बोला कि मैं पानी को बंद कर रहा हूँ, तो यहाँ से गेट बंद कर देगा पानी का, पानी बाईपास कहाँ हो जाएगा? यहाँ, यानी सर्ज टैंक की तरफ, सर्ज टैंक की तरफ। अब क्या है, मान लीजिए हमें बिजली तैयार करनी है, तो बिजली कैसे होगी सर? बिजली का तो कोई हम मैटर ही नहीं आया विद्युत का। अब क्या करेंगे, अब इसके आगे हम लगा देंगे टरबाइन, नहीं अभी टरबाइन नहीं, इसके आगे लगाएंगे हम पाइप, पतली सी पाइप। उस पाइप का नाम क्या होता है सर? उस पाइप का नाम होता है पेन स्टोक। ये ही है pen stock, pen stock, pen stock. और ये स्टील की बनी हुई होती है भैया, स्टील की, यानी स्टील और प्लास्टिक से निर्मित होती है ये पाइप। इसका नाम होता है पेन स्टोक। और ये बहुत पतली होती है, यानी पानी इतनी गति से जा सके, भाई यहाँ इतना बड़ा पानी है, यहाँ थोड़ा पतला करा और फिर आगे पतला कर दिया। तो ये पतला पतला कंस्ट्रक्शन क्यों करते जा रहे हो सर पाइपों का? ये इसलिए कि पानी की स्पीड को बढ़ाया जा सके इतनी तेजी से कि पानी धुएं की तरह जाए। हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर कि पानी कैसे निकलता है। इस कंस्ट्रक्शन को देसी भाषा में आपको समझा रहे हैं, ठीक है। अब पेनिस्टोक के सामने जस्ट लगी होती है आपकी क्या, टरबाइन, यहाँ पंखड़ी, और पंखड़ी के साथ ही क्या फिट होते हैं, अल्टरनेटर। अल्टरनेटर बोले तो जनरेटर। कौन से प्रकार के सर? Synchronous generator. तो यहाँ हम लिख देते हैं आपको S Y N C H R O N O U S, synchronous alternator. Alternator बोले तो एसी जनरेटर का ही नाम है।
एसी जनरेटर को ही सिंक्रोनस अल्टरनेटर बोला जाता है। तो कभी भी आपसे कोई पूछे Hydroelectric Power Plant में कौन से जनरेटर का यूज होता है, तो आप बोलेंगे सिंक्रोनस जनरेटर या सिंक्रोनस अल्टरनेटर या एसी जनरेटर, ठीक है जी, एक ही नाम है, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चला कि किसी भी Hydroelectric Power Plant में सबसे पहले रिवर होती है। रिवर बोले तो कोई नदी या घाटी, बहुत ऊंचा पानी भरा हुआ होता है, डैम के जरिए डैम बना दिया, डैम से टनल निकलती है, इसको बोलते हैं टनल। टनल, टनल कुछ भी नहीं है, बहुत बड़ा वाला एक पाइप सी बना दी जाती है। आजकल टनल का यूज गाड़ियों को निकलने के लिए भी हो रहा है, पानी के लिए भी होता है, ठीक है। तो टनल, टनल बन गई। टनल के बाद यहाँ होता है क्या, valve house. Valve house, valve house कुछ भी नहीं है, पानी को रोकने का गेट है। जैसे आपने नदी, नदियों में देखे होंगे गेट, पानी रोक दिया जाता है या पानी छोड़ दिया जाता है। वॉल्व हाउस के बाद पेन स्टॉक लगी होती है। इस पाइप का नाम क्या है, पेन स्टॉक। ये किससे निर्मित होती है, स्टील से। तो ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले रिवर, फिर डैम, फिर टनल। टनल के तुरंत बाद कौन है, वॉल्व हाउस। वॉल्व हाउस के तुरंत बाद पेन स्टॉक, और पेन स्टॉक के तुरंत बाद कौन है, टरबाइन। टरबाइन कौन से प्रकार की सर? भैया टिहरी डैम 260 मीटर ऊंचा है, तो वहां कौन सी लगाएंगे? वो हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, इम्पल्स लगेगी। ऊंचाई पे, ऊंचाई के हिसाब से तय होती है कौन सी टरबाइन लगानी है हमें। जनरेटर कौन सा यूज होता है सर? सिंक्रोनस जनरेटर। बन गया डैम। पूरा Hydroelectric Power Plant हमने बोर्ड पे ही तैयार कर दिया। लेकिन सर हमें ये समझ में नहीं आया इस सर्ज टैंक का मीनिंग क्या है, सर्ज टैंक क्यों बना? मान लीजिए आगे से बिजली की खपत कम हो गई, बिजली की खपत यानी base load peak, peak load यहीं से आता है, ठीक है। आगे से बोला कि हमें बिजली कम चाहिए, अब बिजली कम चाहिए तो जनरेटर को कम घुमाना पड़ेगा, कम जनरेटर की जरूरत होगी। पहले चार जनरेटर चला रहे, अब दो ही चलाएंगे हम, बिजली की खपत कम है। तो जो पानी पीछे से बहुत गति से जा रहा है उसको रोकना कैसे है, तो कैसे करेंगे? ये जो, ये जो वॉल्व हाउस है इसका गेट बंद कर देंगे हम। गेट बंद कर दिया, पानी रोकने की कोशिश की वॉल्व हाउस से। अगर वॉल्व हाउस नहीं होता, आगे जनरेटर डायरेक्ट बंद कर देते तो पेन स्टॉक फट जाती ना पाइप भाई। जब वॉल्व हाउस ही नहीं है, पानी रोकने का कोई रास्ता ही नहीं है, तरीका ही नहीं है, तो कैसे रोकोगे पानी इस पेन स्टॉक में? पेन स्टॉक का मुंह बंद कर दोगे क्या? और जब पेन स्टॉक का मुंह बंद कर दोगे तो पेन स्टॉक फट जाएगी ना। तो इसीलिए पेन स्टॉक से तुरंत पहले एक वॉल्व हाउस लगाया जाता है कि यहाँ पानी की रिक्वायरमेंट कम हुई अगर ऑल्टरनेटर पे, तो पहले ही सिग्नल देंगे किसको, वॉल्व हाउस को। वॉल्व हाउस गेट बंद कर देगा, पानी जाना बंद पेन स्टॉक में। लेकिन पानी की रफ्तार तो पहले से ही ज़्यादा थी, वॉल्व हाउस ने पानी रोक दिया, लेकिन पानी की स्पीड को कम कैसे किया जाए? वो जो पानी है ना, फिर वो कहाँ जाता है?
सर्ज टैंक में, यानी सर्ज टैंक में, यानी एक अलग से टैंक बनाया जाता है पानी को स्टोर करने के लिए, उसमें चला जाता है। और सर्ज टैंक से पानी जो ज़्यादा स्टोर पानी होता है वो यहाँ आ जाता है वापस, घूम के वापस आता रहता है, ठीक है। तो सर्ज टैंक का पानी की कैपेसिटी को रिजर्व करने के लिए सर्ज टैंक का यूज़ होता है। तो इस सारे पॉइंट आपको यहाँ से क्लियर हो गए। और यहाँ से मैंने आपको डीसी मशीन, एसी मशीन से रिलेटेड बताया कि कौन सा जनरेटर यूज़ होता है, कौन सी टरबाइन यूज़ होती है, सारा कुछ बता दिया है मैंने आपको, ठीक है। और इसमें इलेक्ट्रिसिटी बनाना बहुत ही सस्ता होता है और हाइड्रोइलेक्ट्रिक और प्लांट के मुताबिक, वो मैं आपको बता देता हूँ। अब मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ Hydroelectric Power Plant के साथ ही क्या कि जो बिजली बनती है वो कौन से पावर प्लांट से सस्ती बनती है। तो जो सबसे सस्ती बिजली बनाता है, सबसे कम कॉस्ट की बिजली बनाता है, वो बनाता है Hydroelectric Power Plant, क्योंकि यहाँ किसी भी ईंधन की ज़रूरत नहीं है, फ्री में बिजली बनाता है। समझे बात? सस्ती बिजली इसलिए ही है। दूसरा है आपका स्टीम पावर प्लांट यानी थर्मल पावर प्लांट। तो थर्मल का एग्जाम्पल क्या हो गया? एनटीपीसी। एनटीपीसी। हाइड्रो का टिहरी डैम, टिहरी डैम और भाखड़ा नांगल बांध दोनों, ठीक है। बहुत सारे हैं, कावेरी डैम भी है। तो ये क्या है? हाइड्रो के एग्जाम्पल है। Nuclear power plant Narora, Narora power house, N A R O R A, ये यूपी बुलंदशहर के अंदर है नरोरा पावर हाउस या तारापुर। सबसे सस्ती बिजली हाइड्रो बनाता है, उससे महँगी बनाता है स्टीम, जो तीसरे नंबर पर न्यूक्लियर, और सबसे महँगी बिजली बनाता है डीजल। डीजल कौन सा? आजकल पार्टियों में जो जनरेटर यूज़ किए जाते हैं वो डीजल वाला है, वो सबसे महँगी बिजली तैयार करता है। इसीलिए घरों में डीजल वाला यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि उससे बिजली महँगी पड़ती है। इसलिए हम बेसिकली जो गवर्नमेंट बिजली प्रोवाइड करा रही है Hydroelectric Power Plant की बिजली, यानी बेस लोड तो हाइड्रो ही है ना उसमें। आप बोलेंगे सर हमें क्या पता चल रहा है सर स्टीम की आ रही है हमारे घर पे हाइड्रो की, वो आपको पता होना चाहिए गर्मियों के समय Hydroelectric Power Plant की बिजली प्रोवाइड कराई जाती है बेसिकली आपके घर पर, क्योंकि बेस लोड हाइड्रो होता है, उसी के साथ स्टीम या न्यूक्लियर लगा सकते हैं पीक लोड। समझे बात? तो यहाँ से आपको सारा समझ में आ गया। अब इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और बता देते हैं कि अब यहाँ से देखिए जो डैम है भाई वर्ल्ड के अंदर और इंडिया के अंदर सबसे बड़ा डैम कौन सा है, सबसे चौड़ा कौन सा है, उनको जान लेते हैं। जो इंडिया का सबसे ऊँचा डैम है वो कौन सा है? टिहरी डैम। यानी भारत का जो सबसे ऊँचा डैम है उसका नाम है टिहरी डैम, यानी 260 मीटर ऊँचा है। इसका वाटर हेड कितना है? वाटर हेड कितना है? 260 मीटर। दूसरे नंबर पर कौन आता है? भाखड़ा नांगल बांध, यानी भाखड़ा डैम 226 मीटर ऊँचा है, ठीक है। इसकी लिस्ट आप गूगल पर देख सकते हैं, यानी India's हाईएस्ट डैम, पूरी लिस्ट निकल के आ जाएगी, आप वहाँ से याद कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको तरीका बताई दे रहा हूँ। अब दूसरी बात आती है, तो इंडिया की बात हुई, वर्ल्ड की यानी संसार में पूरे विश्व में कौन सा डैम सबसे ऊंचा है। वर्ल्ड हाईएस्ट डैम जिनपिंग यानी जिनपिंग फर्स्ट डैम, जो कि 305 मीटर ऊंचा है, जो चाइना ने निर्मित किया है। इससे पहले एशिया के अंदर जो सबसे ऊंचा डैम था वो टिहरी था, लेकिन फिलहाल जिनपिंग फर्स्ट है क्योंकि चाइना ने सबसे ऊंचा डैम तैयार करा है। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस देश के पास कितना ऊंचा डैम है, लेकिन ये पढ़ने के लिए है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। सबसे संसार का सबसे ऊंचा डैम जो है चाइना का है जिनपिंग फर्स्ट, और भारत का सबसे ऊंचा डैम है टिहरी डैम, दूसरे नंबर पे आता है भारत में भाखड़ा। अब बात आती है कि संसार का सबसे बड़ा डैम यानी बिगेस्ट डैम कौन सा है, वर्ल्ड बिगेस्ट डैम। बिगेस्ट का मतलब ऊंचाई से नहीं चौड़ाई से है, समझे बात। एक तो बात होती है कि ऊंचा कितना है और दूसरा है कि चौड़ा कितना है। तो चौड़ाई की बात करें तो बिगेस्ट की बात करें तो वो है जिम्बाब्वे में। जिम्बाब्वे में मतलब करीबा डैम, करीबा डैम। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए वर्ल्ड बिगेस्ट डैम तो Kariba dam, world highest dam तो जिनपिंग फर्स्ट। पूछे India's highest dam that is known as Tehri dam. तो यहाँ से डैम से रिलेटेड भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अब आपसे पूछेगा कि जो ये जो डैम होते हैं यानी Hydroelectric Power Plant होते हैं, कौन सी गैस उत्सर्जित करते हैं। इसी में इन्वायरमेंट भी जुड़ जाता है। भाई इन्वायरमेंट में कुछ अलग से नहीं पूछा जाता है, यहीं से क्वेश्चन पूछता है। 20 से 30 क्वेश्चन हर एक एग्जाम में, इंजीनियरिंग के एग्जाम में इन्वायरमेंट से रिलेटेड पूछे जा रहे हैं। पूछेगा Hydroelectric Power Plant से कौन सी गैस का उत्सर्जन होता है, तो आप बोलेंगे नो, नॉन ऑफ दीज, क्योंकि कोई गैस इससे उत्सर्जित होते ही नहीं है। जबकि जो स्टीम पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है, वो गैसों का उत्सर्जन करते हैं, ठीक है, वहाँ से निकलती हैं गैस। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आप गूगल से देखें कि कौन सी गैस निकलती है। इतनी नॉलेज आप खुद भी रखते हैं, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं which gas is spread by steam power plant. ऐसी चीज़ों को खुद भी देखें तभी आप तैयारी कर पाएंगे। तो thank you so much for watching this lecture. See you again tomorrow with new lecture steam power plant. भाई आपने हाइड्रो में सारा कंस्ट्रक्शन तो समझ लिया, लगभग ऐसा ही कंस्ट्रक्शन होता है स्टीम का, सिर्फ उसमें पानी की जगह कॉइल जुड़ जाता है, ठीक है। उसको भी हम स्टडी करेंगे बहुत ही बारीकी से। तो यहाँ से इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं। आप चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक भेजें, ताकि ये फिजिक्स का आसान भाषा का लेक्चर सभी की हेल्प कर सके। इसमें मेरा ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, आपका ही बेनिफिट है। अगर आप इससे स्टडी करेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते चले जाएंगे। Thank you so much again. जय हिंद, वंदे मातरम।